जय हिंद दोस्तों, online learning steno channel में आप सभी का स्वागत है। 80 शब्द प्रति मिनट की गति से संपादकीय dictation शुरू होगी थोड़ी ही देर बाद। दोस्तों, ये सब भी डिफ़िकल्ट आउटलाइन आपको हमारे What's App Group और Telegram Group पर भी मिल जाएगी। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप वहां से जुड़कर dictation का मैटर और सभी डिफ़िकल्ट आउटलाइन पा सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं 80 शब्द प्रति मिनट की गति से संपादकीय dictation स्टार्ट। कनाडा में पढ़ाई करने गए और कुछ दिनों से निर्वासन के भय में जी रहे भारतीय मूल के छात्रों को वहां के अधिकारियों ने बड़ी राहत दी है। उनके निर्वासन पर स्थगन आदेश जारी कर दिया है। इस मामले में भारत का विदेश मंत्रालय लंबे समय से छात्रों के प्रति सहानुभूति पूर्वक व्यवहार की अपील कर रहा था। विदेश मंत्री ने कहा है कि इसमें दोष छात्रों का नहीं बल्कि उन एजेंसियों का है जिनकी मार्फत वे वहां पढ़ाई करने पहुंचे थे। दरअसल मामला यूं है कि कई विद्यार्थी यहां से कनाडा के संस्थानों में दाखिला कराने वाली एजेंसियों की मदद से वहां पहुंचे थे। उन्होंने जिस कॉलेज में दाखिले का पत्र उन्हें दिया, उसी आधार पर वीज़ा मिल गया, मगर जब वे वहां पहुंचे तो उन कॉलेजों ने कहा कि उनके यहाँ दाखिला पूरा हो चुका है। ऐसे में एजेंसियों ने उन्हें किसी दूसरे कॉलेज में दाखिला लेने को प्रेरित किया। इस तरह वहां रहकर उन्होंने पढ़ाई पूरी की, कहीं काम करने लगे। मगर गड़बड़ तब हुई जब उन्होंने वहां स्थायी निवास के लिए आवेदन किया। वहां के अधिकारियों ने देखा कि वे जिस कॉलेज में दाखिले के लिए आए थे उसके बजाय दूसरे कॉलेज से पढ़ाई की और वहां रहकर काम करते रहे। फिर उन्होंने उन छात्रों को फर्जी तरीके से वहां रहने का दोषी करार देते हुए वापस भेजने का आदेश जारी कर दिया। ऐसे करीब 700 युवा हैं। अच्छी बात है कि कनाडा के संबंधित प्राधिकार ने इस मामले को समझा और वहां फंसे युवाओं को वापस भेजने के अपने फैसले पर रोक लगा दी। यह पहली बार नहीं है जब विदेश भेजने वाले एजेंटों के फर्जीवाड़े के चलते भारतीय नागरिकों को दूसरे देशों में मुसीबतों का सामना करना पड़ रहा है। भारतीय युवाओं को ब्रिटेन और कनाडा जैसे देश इसलिए आकर्षित करते हैं कि वहां जाना आसान है और कुछ पैसे लेकर एजेंट लोगों को वहां आसानी से भेज भी देते हैं। मगर कुछ दिनों बाद जब उन्हें वहां स्थायी निवास की अनुमति नहीं मिलती तो इधर-उधर भटकना और दूसरे फर्जीवाड़ा का सहारा लेना पड़ता है। खासकर पंजाब और हरियाणा के युवाओं में कनाडा और ब्रिटेन जाने की ललक कुछ अधिक देखी जाती है। इसका फ़ायदा एजेंसियां उठाती हैं और भारी भरकम रकम लेकर उन्हें वहां भेज भी देती है। कुछ साल पहले ऐसे ही फर्जीवाड़े करने वाली कुछ एजेंसियों को पकड़ा गया था, जिसमें कई नामचीन लोगों के भी हाथ पाए गए। स्टॉप।